एलो एब्रिवन मैं राजित बंडारी आप सबको स्वागत करता हूँ अपने चाहिए लेक्टिकल अड़र में तो जैसा आपको पता है हम क्लास 12 का जो फिजिक्स है उसका चौथा चप्टर कर रहे थे ठीक है तो उसमें था हमारा प्रावैदुत का वैदुदुर्वन ठीक ह हमने जो पिष्लि वीडियो में पढ़ा था हो हमने बढ़ा था कि प्रावैदुत मद रहे होते हैं वो तरह कें बी बीच कुस दूरी होते है ठीक है थो नहें धूरबिया में और अधूर्विया में मैंने क्या बोड़ा था कि जो आपका माइनस होता है प्लस होता है उनका केंद्र एक ही होता है ठीक है तो आपके अधूर्विया पदार्थ होते है ठीक है वो कौन से होते है अधूर्विया होते है और धूर्विया में क्या होते है जिनके केंद्र क्या होता है और दूर्विय पदार्त को वैद्दू छेत्र में रखते हैं तो क्या होता है ठीक है तो अगर हम धूर्विय पदार्त को किसी वैद्दू छेत्र में रखते हैं ठीक है तो सबसे पहले मैं देखता हूं कि जब वैद्दू छेत्र नहीं होता है जब वैद्दू छेत् तो इसका जो टोटल यानि कुल दूज़ी प्रागुण जो था उससे में सुनने होता है जब इसको किसी भाय वैदु छेत्व में नहीं रखते हैं तो यह जो धूर्विय अनू है यह क्या होते हैं एक नियमित गती करने लग जाते हैं इससे पहले अनियमित और इसमें नियमि यह जाएंगे कुछ इस तरीके से ठीक है आपको दिख रहें ने एक दिशा में सेट हो गए पहले के टेड़े मेड़े ते ही है ठीक है तो जैसी आपका वैदु छेत्व में आप इससे रखते हो जाब वैदु छेत्व जीरो नहीं होता है उस समय इसमें क्या आ जाता है अधूर्विया अनुम में आपको बताया है कि जो माइनस होता है प्लस होता है उनका केंदर एक यू होता है ठीक है तो ऐसे पधार्तों कम अधूर्विया पधात कहते है ठीक है अधूर्विया पधात कहते है और इसमें देखो इसमें क्या होता है जैसी आप देखोगे जैसे हम इसको किसी वैद्धूचेत्र के अंदर रखते हैं, तो होता क्या है, इसके अंदर भी दूई धूर आगउन उत्पन होता है, अब दूई धूर आगउन क्या होता है, यानि उनके बीच कुछ दूरी आ जागईगी, यानि जो माइनस प्लस होते हैं, यहां पर अलग इस तरह के से ठीक है और ये इस तरह के से हो जाएंगे इस तरह के से ठीक है यानि इनके अंदर भी थोड़ा के आ जाएगा दूई धूर वागुन आपका उत्पन हो जाएगा जब वैदू छेतर इसका 0 नहीं होता है यानि आपने इसको किसी वैदू छेतर के अंदर रख दि उसे में इसके अंदर दुई धुलागुन, सुन्य होता है ठीक है, जैसे आप इसको वग्दुच्छेते में रखोगे तो इसके अंदर दुई धुलागुन, सुन्य नहीं होता है ठीक है, Does Not Equal का sign लगाता है तो यही प्रावेदुत का वयदु धुरवन होता है यानि जैसी आपने इसको किसी वैदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद यहां पर हम क्या करेंगे एक यह constant लेंगे और एक हम constant लेंगे alpha e ठीक है alpha और एक e हो गया दोनों इसमें vector quantity है ठीक है epsilon 0 को आपको पता है क्या बोलते हैं ठीक है निर्वात की वैद्दू सिलता ठीक है एक जिर्वात की वैद्दू सिलता अफिक के आपने पहले चैप्रण पड़ा है और alpha को हम यहां पर क्या बोलते हैं जो महिद रखने हैं, तो यह आपको यहाँ रखना है, आर्णुग धृरुवर्था, इससे कहते हैं, तो यह फर्मिला आपको यहाँ रखना है, जो P होता है, P vector equal to epsilon 0 alpha E vector ठीक है तो यह आपको इसमें याद रखना है एक चीज़ा आपको इसमें याद रखना है माना यह जो इसके अंदर अनू है ना N है ठीक है यहनी इसके यहाँ पर मैं इसको कर जाता हूँ प्रती एकांग आईतन में ठीक है अगर कितने N अनू हो तो हो तो तो यहाँ पर जो धुर्वन की value हो जाएगी वो कितने हो जाएगी N की multiply कर देंगे इसमें बैस ठीक है N की multiply तो यह formula इसका बन जाएगा प्रती एकांग मतलाब इसका अगर मालो कोई इतना area हम ले ले इसके अंदर कितने अनू आता है अभी तो एक अनू है अगर मालो यहाँ दो है तो दो की multiply कर देंगे तीन है तो तीन की multiply कर देंगे तो उसका formula यह बन जाएगा ठीक है तो यह था आपका प्रावैदूत का वैदूत दुर्वन अब हम इसमें next देते हैं next to इसमें आपका वैदूत प्रवर्ती यह military susceptibility ठीक है तो electric susceptibility यह वैदूत प्रवर्ती हमें ये बताता है कि हमारा जो प्रावैदूत पधार्थ जो अभी हम पढ़ रहते हैं यहापे प्रावैदूत पधार्थ मतले है दूर्विया या दूर्विया वो कितनी जल्दी या कितनी आसानी से उसके अंदर वैदुत दूइधुर उत्पन करता है ठीक है तो जैसे आपने उपर पड़ा ये पदात कितनी जल्दी इसके अंदर वैदुत दूइधुर उत्पन हो रहा है या इसके नदर कितनी जल्दी वैदूतदूर उत्पन हो रहा है वो आपको कौन बताता है वैदूत प्रवर्ति या electric susceptibility ठीके तो वैदूत प्रवर्ति हमएं यह पताता है कि वाइदूतचत में प्रवैदूत पदार्थ कितनी असानी से वैदूत दूतथोर उत्पन करता है ठीक है उसी को हम बोलते है वैदूत परवर्ती ठीक है आया समझ में सिंपल लेंगविज में मैंने आपको बताया है अब यह क्या होता है हर पधार्तों के लिए अलग होता है हर माध्यम के लिए अलग होता है ठीक है अगर निर्वात में अगर हम बात करें नि liکtik सरसेप्टिब्रेटी जीरो थे क्योंकि निर्वात को निर्वात में द्वी धुर्वtıव आगउन उत्पनीद नहीं कर सकते हैं तो उसकी वेलुई जीरो हो जाएगी ठीक है तो जहां पर हम द्वी धुर्व आगोन उत्पन कर सकते हैं वहीं के लेक्टिक ससेप्टिबिलिटी या वैदूत प्रवर्थी की कोई वैल्यू होगी ठीक है अगर हम इसका फॉर्मॉला देखे तो यह भी आपका वहीं से निकलता है जैसे आपने देखा भी जो पी होता है पी वेक्टर हो डाइकलिक प्रपोस्टिन उटता है यानि जितना ज इसको बाइब रहा है देखा है अगरे उतना ज्यादा उसके अंदर दूश whole Ugong समझ में होगा क्या होता है उनके चार्य उतनी दूर चले जाएंगे इनकी बीच की टि 17 ज्याधा उधाइग अठाय तो जब आप यहांपर सांग का सीन न एतान इससे पहले हमने Aecla not और a एल यहाप आप अपसाले नौट भी ले सकतो हो, मैंने अपसाले नौट नहीं लिए है, तो काई की वेलू जो यहाँ सा आएगी, वह आएगी आपकी पी वेक्टर अपवाण ए वेक्टर ठीक है, और यह काई है आपका यही क्या आपका वैदुद प्रवर्ती है, ठीक है, तो इत कब बैदुत परवर्दगी है और एक नोट आप यह भी याद आख सकते हो ठीक है यानि सॉट में अगर मैं दिखाऊं आपको क्योंकि यह उत्पर इसको प्रूप करने की जुरत्व है नि एक क्या है यहां पे? इ-are है आफका इ-are जो होता है ओ रिलेटीव पर्मिटिविटी ठीक है? यह इसको बोलते है माद्यम का परावधुता माध्यम का परावधुता ठीक है? इसको इ-are से दर साथ है ठीक है? और काई तो आपको पता यह वैदूत प्रवर्ती, तो एक फॉर्मला आप इसको भी याद सकते हो, ठीक है, तो यह इन दोनों में यह relation होता है, माध्यम का प्रवैदूतांग, यह इसको आप एथिक प्रवैदूतांग भी बोलते हैं, जिसको ER से दिरसाते हैं, ठीक है, तो यह बराबर होता है, 1 अप आप इससे भी नोट करके से याद कर सकते हो, ठीक है, तो इतना था इसके अंदर आपका, तो आई होप आपको यह समझमाय होगा कुछ, थैंक यू,